गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम Inorganic Chemustry की यूनिट फर्स्ट जिसका नाम है एटॉमिक स्ट्रक्चर उसे स्टार्ट करेंगे। एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा है थॉमसन मॉडल, रदरफोर्ड मॉडल, उसके बाद नील्स बोहर तक हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। उसके बाद हम इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ते हैं और लास्ट में आके हम छोटा सा पोर्शन अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल और De-Briglie का लेते हैं, उसी को ही थोड़ा आगे फर्स्ट ईयर में बताया गया है। तो ये आगे आपको जो है ये आज बताएँगे idea of De-Broglie matter waves. Actually में matter waves का जो आइडिया था De-Briglie को आया कैसे। नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी में जो लाइट के बारे में हमने बात करी थी तो उन, ये शो हो चुका था कि वो particle as well as wave दोनों तरह के नेचर शो करती है। यहाँ हमने लाइट के जो हमने शो किए हैं वो बताए हैं आपको वेव नेचर। अगर आप जानते हैं फिज़िक्स में हम इलेवन ट्वेल्थ में आते आते हम ये देखते हैं कि डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस जैसी कोई चीज़ें होती हैं, और अगर कोई भी लाइट डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस दे रही है तो इसका मतलब उसका जो नेचर है वो वेव, वेव के टाइप का है। और अगर वही लाइट आपको फोटो इलेक्ट्रिक और कॉम्पटन इफेक्ट दे रही है तो इसका मतलब है कि वो आपको, अ, अ, लाइट मॉडल में, अ, हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। मतलब जो लाइट है वो आपको दो तरीके से काम कर रही है, उसके जो नेचर है वो दो तरीके के हैं, पार्टिकल नेचर भी है और लाइट नेचर भी है। जब वो लाइट के बारे को दिखाएगी तब तो इंटरफे-, जब वो वेव के बारे में बताएगी तब तो वो इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन देगी, और जब वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट या क्रॉम्पटन इफेक्ट बताएगी तो वो पार्टिकल नेचर देगी। इसके बाद आइंस्टीन को ड्वेल नेचर को, उसके बाद आइंस्टीन ने लाइट को ड्वेल नेचर का बताया। इसके, अ, ट्वेंटियथ सेंचुरी के बाद आइंस्टीन ने भी डिक्लेयर कर दिया कि जो लाइट है वो ड्वेल नेचर की है। उसके बाद सभी पार्टिकल मैटर्स को भी ड्वेल नेचर का होना चाहिए। अगर लाइट ड्वेल नेचर में एग्जिस्ट कर सकती है और आप जानते हैं कि जब कोई वेव ऐसे करके रन करती है तो उसके इधर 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 छोटे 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 जो होते हैं वो पार्टिकल्स होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर लाइट ड्वेल नेचर की है तो उसके स-, जो उसके साथ क-, लगे हुए पार्टिकल्स हैं वो भी ड्वेल नेचर के होने चाहिए। इसी बात को आगे De-Briglie ने अपना कॉन्सेप्ट दिया। उन्होंने ये कहा कि अगर कोई भी वेलोसिटी का पार्टिकल है, यानी कि कोई गतिमान कण की प्रवृत्ति तरंगें होनी चाहिए, so that if light have dual nature, particle as well as wave, then part, then particles like electron also exist in dual nature. अगर हम बात कर रहे हैं किसी लाइट की तो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, क्योंकि लाइट में जो बहुत छोटे पार्टिकल्स हैं वो लगभग इलेक्ट्रॉन जैसे ही होते हैं, तो इसका मतलब अगर लाइट ड्वेल नेचर में है तो उसके साथ चलने वाले जो पार्टिकल्स हैं, जो इलेक्ट्रॉन लाइक, शेप के हैं या किस साइज़ के हैं, तो वो भी ड्वेल नेचर के होने चाहिए। इसी कॉन्सेप्ट की वजह से, क्योंकि ये लाइन De-Briglie ने कहा गया था, हम जितनी भी जो waves आती हैं उन सभी को हम क्या कहते हैं, De-Briglie matter waves कहते हैं। नहीं तो जो वेव जो सिंपल waves थी, पर इसमें De-Briglie ने अपना कॉन्सेप्ट जोड़ दिया तो बाद में इसको कहा गया De-Briglie matter waves। अब इसके बारे में आप जानते हैं कि De-Briglie ने अपनी सबसे फर्स्ट जो बात बोली, उन्होंने कहा हम इसकी वेवलेंथ को निकालने की कोशिश करते हैं। तो उन्होंने कहा अकॉर्डिंग टू आइंस्टीन के लिए पहला उन्होंने फॉर्मूला दिया m equal to C square. ये आप ट्वेल्थ में पढ़ चुके हैं कि हम जो हमारा ई निकालते हैं वो इसके अकॉर्डिंग निकालते हैं। तो पहला उन्होंने कहा कि आप ई इक्वल टू ई, जो ई इक्वल टू है वो पहले आप जो ई है वो एम सी स्क्वायर आएगा और जो सेकंड अकॉर्डिंग टू प्लैंक आता है वो E is equals to H mu आता है। अगर दोनों ई की वैल्यूज़ को मैं बराबर रख दूं तो H nu is equals to M C आ जाएगा, जो इस इक्वेशन में लिखा हुआ है। उसके बाद अगर आप इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो न्यू अपॉन जो सी होगा वो वन अपॉन लैम्डा हो जाएगा। अगर इस वैल्यू को अगर हम अब यहाँ रख दें तो इस वैल्यू के according M C equal to H upon lambda हो जाएगा और lambda is equal to H upon M C हो जाएगा। तो इस तरीके से जो लैम्डा की वैल्यू आई लास्ट में सॉल्व करते करते वो lambda is equal to one upon P I. अब आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर मैं मोमेंटम के रिस्पेक्ट में बात करूँ तो जो मेरा मोमेंटम है किसी पार्टिकल का उसके अंदर वेवलेंथ है, और अगर वेवलेंथ है और मैं मोमेंटम को सिंपल डिफाइन करूँ तो मैं इसको एम वी बोलती हूँ, तो उसके अंदर वेलोसिटी भी है। अगर किसी एक पार्टिकल में वेवलेंथ और वेलोसिटी दोनों है तो इसका मतलब वो दोनों तरीके के बिहेवियर को शो कर रहा है, और इसी बात को De-Briglie ने अपनी इस इक्वेशन से प्रूव किया है। इसीलिए ही इन सारी waves को De-Briglie matter waves बोलते हैं। अब आपको समझ में आ गया ये ऐसा क्यों कहा जा रहा है। सभी इसके बाद उन्होंने कहा कि सभी में संवेग और कोणीय तथा तरंग दैर्ध्य तर, तरंगीय गुण को दर्शाते हैं। यहाँ हमने लिख भी दिया कि जितनी भी waves होंगी वो तरंग एज वेल एज कण दोनों की प्रॉपर्टी को शो करेंगे। इसके बाद आता है significance of De-Broglie matter wave. Significance उनकी क्या है कि आपको ये पता चल गया कि matter waves इस तरीके से दो दो नेचर्स में प्रेजेंट है, तो इस बात की सिग्निफिकेंस है क्या। इसके इसके लिए हमने क्या किया कि अगर हम गतिशील कण की तरंग दैर्ध्य उसके संवेग के व्युत्क्रमानुपाती होती है, जो कि हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा कि जो लैम्डा है वो वन अपॉन पी है।
अगर उसकी होती है तो De-Briglie की सार्थकता electron, proton, neutron etcetera type के पार्टिकल्स के लिए है, जबकि बड़े कणों के लिए लैम्डा का मान इतना कम होता है कि उसको कैलकुलेट करना पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप इस तरीके की कोई बात कर रहे हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी की लैम्डा बहुत ज़्यादा है तो उसकी उसकी जो मोमेंटम आएगा वो बहुत कम आएगा, और अगर मोमेंटम कम है तो उसकी वेलोसिटी कम है, तो हम उस कंडीशन में इसको कैलकुलेट ही नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि De-Briglie ने ये जो बात की थी ये सारी इलेक्ट्रॉन टाइप के पार्टिकल्स के लिए की थी, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, और इसी को इन्होंने मैं इस एग्जाम्पल में बताया गया है। पहला एग्जाम्पल हमने ये लिया है, दूसरा एग्जाम्पल हमने ये लिया है। इन दोनों एग्जाम्पल्स में तो अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट एग्जाम्पल में जो हमने एम की वैल्यू ली है वो वन के जी ली है, और सेकंड में जो हमने एम की वैल्यू ली है वो टेन की power minus thirty one K G ली है। इसका मतलब इस कंडीशन में एम बहुत कम है और इस कंडीशन में एम बहुत ज़्यादा है। तो आप देखिए अगर हमारा एम बहुत ज़्यादा होगा तो उस कंडीशन में जो हमारी लैम्डा आएगी वो मेजरेबल है ही नहीं, उसको हम निकाल ही नहीं सकते। मतलब लैम्डा बेसिकली क्या होती है, एक बिंदु से चल के जो तरंग दूसरे बिंदु तक पहुँच जाए, जिसमें कि एक एक उसका ये वाला पोर्शन बन जाए जिसे कि हम श्रृंग कहते गर्त श्रृंग कहते हैं, और एक ये पोर्शन बन जाए जिसे कि हम गर्त कहते हैं। तो इस कंप्लीट वेव को हम लैम्डा कंसिडर करते हैं। लेकिन अगर आप ये देखें कि इसकी वैल्यू इतनी कम है तो वो जो तरंग बनेगी वो इतनी छोटी है कि हम उसे देख भी नहीं सकते, यानी कि सीधे शब्दों में हम उसे मेजर ही नहीं कर सकते। तो अगर मैं किसी पार्टिकल का एम बहुत ज़्यादा ले लूँ, जिस यहाँ जैसे कि मैंने एक के जी लिया है तो वेलोसिटी उसकी हमने जो ली है वो वन मीटर सेकेंड ली है, वह पर मीटर सेकेंड ली है। लैम्डा में मैंने यहाँ वैल्यू पुट करी, पुट करने के बाद जो मेरी लैम्डा आई वो six point six into ten की power minus thirty four metre आई। अब ये माइनस थर्टी फोर जो मीटर है इसको हम मेजर नहीं कर सकते हैं, इन टर्म ऑफ साइंस हम इसे मेजर नहीं निकाल सकते, किसी भी इंस्ट्रूमेंट से इतनी छोटी लैम्डा को हम मेजर नहीं कर सकते। दूसरी तरफ अगर मैंने यहाँ इलेक्ट्रॉन लिया है, मतलब मैंने जो मास लिया है, आप इलेक्ट्रॉन का मास जानते हैं नाइन इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर के जी होता है, तो यहाँ ये इलेक्ट्रॉन पार्टिकल लिया, उसकी चाहे वेलोसिटी कुछ भी हो, हमने जब उसकी लैम्डा निकाली तो वो आई one into twenty one point twenty one into ten की पावर माइनस टेन मीटर। इस लैम्डा को हम मेजर कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो हम De-Briglie की जो matter waves के बारे में बात कर रहे हैं कि और हम ये कह रहे हैं कि वो पार्टिकल नेचर की है और एज वेल एज वो लाइट वेव नेचर की भी हैं। तो हमारी जो थ्योरी है वो प्रूव होती है उन्हीं पार्टिकल्स के लिए, क्योंकि हम लैम्डा को जब निकाल के देखेंगे तो हमें मालूम पड़ेगा कि जो इलेक्ट्रॉन टाइप के जो पार्टिकल्स हैं उनकी लैम्डा तो कैलकुलेट हो रही है, पर जो दूसरे हैं उनकी लैम्डा को हम मेजर नहीं कर पाएँगे। इसके बाद आता है कि जो De-Briglie ने अपना अपना जो एक्सपेरिमेंट लगाया था उसको उन्होंने प्रूफ कैसे किया। De-Briglie का जो एक्सपेरिमेंट था उसको हमने उन्होंने क्या किया, डेविसन जर्मर का एक एक्सपेरिमेंट था जिसका कि सेटअप कुछ इस तरीके का था, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने उसे प्रूव किया। डेविसन जर्मर का जो एक्सपेरिमेंट था उसके अंदर यहाँ इलेक्ट्रॉन सोर्स होता था और उससे निकल के, निकल की प्लेट से जो जो इलेक्ट्रॉन्स होते थे वो निकल के सामने जो एक स्लिट होती थी उसके ऊपर जाके डिफ्रैक्शन पैटर्न उन्होंने बनाया। अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन निकल क्रिस्टल से टकराते हैं और उसके कोण और डिफरेंट डिफरेंट एंगल से डिफ्रैक्ट होके वो पैटर्न बनाते हैं, तो डिफ्रैक्शन इलेक्ट्रॉन की दिशा को इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर की सहायता से हम निकाल लेंगे। हमारे पास आगे इसमें डिटेक्टर लगा रहता है, तो किसी का ये आया, किसी का ये आया एंगल, किसी का ये आया, किसी का ये आया, अलग-अलग का अलग-अलग एंगल हम निकाल लेंगे। और जब हम निकालते हैं उसके बाद जब हमने इलेक्ट्रॉन विवर्तन पर एक्सरे के लिए व्युत्पन्न ब्रैग इक्वेशन को लागू किया, मतलब जो भी डिफ्रैक्शन पैटर्न होता है उसको निकालने के बाद जो उसकी जितनी भी waves आती हैं उन पे जो प्रिंसिपल लगता है वो ब्रैग इक्वेशन लगती है। Two, two lambda equal to N lambda equal to two D sine theta. अब अगर ये वाली इक्वेशन लागू हो रही है तो इसका मतलब ये है कि ये जो पैटर्न है वो किसी वेव के लिए आया है। तो इन्होंने प्रूव कर दिया, यहाँ से हमने इलेक्ट्रॉन लिए हैं, जबकि जो वो आए हैं वो एक डिफ्रैक्शन पैटर्न में आए हैं, मतलब जो इलेक्ट्रॉन है वो इस, इस वाले पोर्शन में वेव को दर्शा रहे हैं, क्योंकि हम जो कैलकुलेट कर रहे हैं वो इसकी लैम्डा को कैलकुलेट कर रहे हैं। तो इसका एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन हो गया। सेकंड जो एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन था जो पार्टिकल नेचर का था वो प्रूव हुआ कि अगर हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉन की कणीय प्रकृति को समझने के लिए किए गए प्रयोगों के अंतर्गत इलेक्ट्रॉन को जिंक सल्फाइड द्वारा एक पट्टिका पर आपतित किया गया, मतलब वहाँ पर हमने निकल पर डाला था, यहाँ हमने जिंक सल्फाइड पर डाला। ऐसा करने के बाद हमने देखा कि जो जिंक सल्फाइड की जो, जो, जो स्लेट होती है उस पर ऐसा एक चमकदार डॉट मिलता है, और वो डॉट जो होता है वो, इस, जो, जो एक डॉट मिलता है, इसका मतलब ये होता है कि ये एक डॉट एक ही जगह पर है, दूसरी किसी जगह पर नहीं गया, तो मतलब ये इसके पार्टिकल नेचर को प्रूव करता है। तो आज हमने देखा De Broglie matter waves. De Broglie matter waves को हमने उसके ड्यूअल नेचर से जोड़ा, उसके बाद उसका एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन आपको मैंने बताया। Thank you very much.